स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल न्यू अकेडमी में। आशा करते हैं कि आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज का वीडियो इस पे है कि क्या अब AG-TA 2022 की भर्ती अब नहीं आएगी। ऐसा ये वीडियो इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि कल से कई लोगों का मैसेज आया जो जो है कि सर क्या वैकेंसी नहीं आएगी, और कुछ लोग कमेंट बॉक्स में भी ये चीज़ पूछ रहे थे। ऐसा इसलिए पूछ रहे थे क्योंकि कल की डेट में पेपर में कटिंग आई हुई थी कि तकनीकी भर्ती, तकनीकी सहायक भर्ती को दी गई चुनौती, ठीक है। तो इसको लेके लोगों के मन में एक संशय की भावना उठने लगी कि हो सकता है कि वैकेंसी अब नहीं आए। ये मामला है AG-TA 2018 का। कब का मामला है ये? AG-TA 2018 का मामला है, जिसमें जो है दो हज़ार उनसठ पोस्ट थी, उसको लेके एक जो है हाई कोर्ट में एक अपील पड़ी हुई है कि इसमें, इस भर्ती में जो है जांच की जाए। और इसमें जो है एक मामला था कि समकक्ष वाला मामला था, जिसमें बीएससी एग्रीकल्चर के बी एग्रीकल्चर के समकक्ष में जो लोग थे उनको किस आधार पे जो है समकक्ष बताया गया था, इसका मामला था। इसमें कहा गया है कि जो उन्होंने अब जो है शशांक तिवारी और अन्य लोगों ने ये अपील की है कि इसमें किस आधार पे उन लोगों को जो है किया गया है, क्योंकि उन्नीस सौ तिरानवे का मामला ये समकक्ष वाला था, उसमें कोई प्रावधान नहीं है। बट ऐसा नहीं है, सरकार ने जो है इस पे जो है प्रावधान भी किया हुआ था। और इसे जो उन्नीस सौ तिरानवे वाला ये मामला है, उन्नीस सौ तिरानवे का जो ये नियमावली की बात कर रहे हैं, उसमें सरकार ने संशोधन भी किया है। उस संशोधन को आप लोग देख सकते हैं। ये है उस संशोधन का एक जो है गाइडलाइन, जिसको जिस आधार पे सरकार ने जो है बीएससी एग्रीकल्चर के समकक्ष अन्य डिग्रियों को जो है अलाउ किया था। आप उसको देख सकते हैं। ये है उसका पूरा नोटिस। देखिए जो है ये है शासनादेश जिसमें संशोधन किया गया था, इस पे देख सकते हैं। तो सरकार ने एक नियम के तहत इसमें संशोधन किया है, इसलिए जो ये रिट पड़ी हुई है कि ये जो है मामला है उसमें कोई दम नहीं है। एक दो जो है सुनवाई में उसको बरखा मतलब खारिज कर दिया जाएगा और AG-TA की वैकेंसी अपने समय पे आ रही है। ये देख सकते हैं, ये जो है सरकार अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने उसी को आधार मानते हुए एक नई नोटिस जारी की थी। जो है जब वैकेंसी 2018 वाली आई थी तो उसके बाद इन्होंने जारी किया था। देखिए 9 अगस्त को इन्होंने नोटिस जारी की है कि ये लोग जो है समकक्ष माने जाएंगे, और जबकि वैकेंसी कब दी थी उन्होंने 2018 वाली, तो आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन फॉर्म का ये पूरा डाटा है, जो कि ऑनलाइन आवेदन के लिए जो है उन्होंने इक्कीस सात और से शुरू हुआ था और तेईस अगस्त तक था। जब ये वैकेंसी आई थी तो उसमें केवल बीएससी एजी वालों को अलाउ किया गया था, लेकिन अन्य लोग जो है कोर्ट गए तो कोर्ट ने जो है नियमावली में संशोधन करने के लिए कहा। तो सरकार ने जो है इस शासनादेश के तहत जो है कौन सा था, कृषि शिक्षा एवं अनुसंधान अनुभाग उत्तर प्रदेश के शासनादेश, शासनादेश ये है तेरह जी तेरह जीरो नौ आब्लिक सड़सठ। तो इस आधार पे जो है अन्य डिग्रियों को जो है अलाउ किया गया था, जिसमें कौन कौन सी डिग्रियां हैं आप डिग्रियां भी देख लीजिए। तो पांच लोगों को अलाउ किया गया है, इसमें है बीएससी, बीएससी एजी वाले हैं और बीएससी उद्यान वाले हैं, बीएससी फॉरेस्ट्री, बीटेक एग्रीकल्चर और जो है बीएससी होम साइंस जो कि कृषि विश्वविद्यालय से किए हों वही डिग्री केवल होम साइंस वाली मान्य है, अन्य होम साइंस की डिग्री अन्य यूनिवर्सिटियों से मान्य नहीं है। तो I hope आप लोगों को जो कन्फ्यूजन था कि क्या सर जो है अब AGTA की भर्ती नहीं आएगी, तो उस कन्फ्यूजन आप लोगों का दूर हो गया होगा। तो सरकार के पास एक ठोस जो है ठोस है, उसमें उन्होंने एक नियम के तहत इसमें संशोधन किया है और इसलिए इसमें कोई अड़चन नहीं आने वाली है। तो ठीक है मित्र, जो है अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है और इसी तरह की AGTA से जुड़ी जानकारी आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो इस जो है इस चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मित्रों के पास शेयर करिए और सब्सक्राइब करवाइए, जिससे आप लोगों को जो है अधिक से अधिक लाभ मिल सके। और एक चीज़ और मित्र, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि NeevAcademy Official चैनल ही एकमात्र ऐसा चैनल है जो कि आपको AG-TA की पूरी तैयारी, पूरा कोर्स आपका कंप्लीट कराया जाएगा। तो इसके लिए भी आप लोग जो है चैनल से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। ठीक है, आज का जो है वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।